हेलो फ्रेंड्स, ना mutton curry, ना mutton का कोरमा, ना mutton का सालन। आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी सीने के mutton से एकदम नई और अनोखी रेसिपी। ये जो mutton होता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लजीज बनता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आएंगी। रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले हमने हाफ़ के जी mutton लिया है। सीने का जो mutton होता है देखिए इस तरह का होता है, इसमें फ़ैट बहुत होता है, थोड़ा गलने के लिए टाइम लगता है, यानी बॉईल होने के लिए काफ़ी टाइम लगता है। तो हमने ये हाफ़ के जी से थोड़ा ज़्यादा mutton लिया है सीने का। इसे देखिए हमने वॉश करके भिगोने के लिए एक से डेढ़ घंटा रख दिया था ताकि इसके अंदर का जो भी हो सारे पानी से निकल जाए। देखिए इसका एकदम वाइट वाइट कलर हो चुका है और इसमें फ़ैट बहुत ज़्यादा रहता है और ऊपर से हमने दो से तीन फ़ैट के पीसेस इसमें यूज़ किए। इसे डायरेक्ट हम कुकर में ले लेंगे। कुकर में एक गिलास पानी डालेंगे, यानी mutton डालेंगे, फिर एक गिलास पानी डालेंगे, टू टेबल स्पून लहसुन अदरक डालेंगे और नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। इन सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि जो है तो इन सीने के गोश्त में जो है तो अच्छी तरह से नमक लग जाए। इसमें हल्दी हम यूज़ नहीं करेंगे वरना ये जो गोश्त है तो ब्लैक ब्लैक हो जाएगा, यानी काला पड़ जाएगा। देखिए इसमें कितना ज़्यादा फ़ैट है, हर पीस में इसके जो है तो फ़ैट भरा हुआ है। इससे बहुत ही ज़्यादा लजीज और सॉफ्ट बनकर रेडी होता है और बहुत बढ़िया लगता है। इसे बॉईल कर लेंगे तो लगभग इसे बॉईल करते हुए पैंतालीस मिनट हुए थे क्योंकि बहुत ज़्यादा इसे गलने के लिए टाइम लगता है। इसके अंदर का जितना भी फ़ैट है बोटियों के अंदर का वो सारा पिघल जाता है इस तरह से और जो है तो पीस पीस रह जाते हैं, लेकिन उससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। और ये mutton आसानी से मिल जाता है आ, हर दुकानों पर, यानी जहाँ पर भी mutton कट करके देते हैं ना वहाँ पर आप अगर कहेंगे सीने का mutton तो आसानी से मिल जाता है। तो देखिए बॉईल हो चुका था, इसके अंदर कितनी सारी यखनी भी आ चुकी थी। अब इसे हम मिक्स करेंगे और साइड में रख देंगे। इसमें बिल्कुल हमने हल्दी यूज़ नहीं की है। गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक बड़ा भगोना रखेंगे, इसमें डालेंगे 150 ग्राम ऑयल। ऑयल थोड़ा कम डालेंगे। तो यहाँ पर सारे खड़े मसाले लेंगे साबुत वाले, जैसे वन टेबल स्पून ज़ीरा, वन टीस्पून ज़ीरा, दस से पंद्रह काली मिर्च, दस से पंद्रह लौंग, पाँच हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, एक स्टार फूल और चार से पाँच दालचीनी के टुकड़े। अब इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता, अगर फ्रेश हो तो फ्रेश यूज़ करें, अगर फ्रेश ना हो तो इस तरह से ड्राई भी यूज़ कर सकते हो। इसे अच्छी तरह से चटकने देंगे। चटकने बाद में दो मीडियम साइज़ की इसमें अनियन डालेंगे, पतली पतली चॉप की हुई, उसके डालने के बाद में मिक्स करेंगे। तो जो गरम मसाला हो तो हमने बहुत सारा साबुत लिया है, यानी खड़ा लिया है गरम मसाला। इससे जो है तो ये सीने के mutton में बहुत ही अच्छा बनता है और स्वाद बहुत अच्छा आता है। एक बार सच में इस mutton की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा लजीज बनता है। अनियन को हमने अच्छी तरह से भून लिया, हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक के। इसमें डालेंगे फिर से टू टेबल स्पून लहसुन अदरक का पीसा हुआ पेस्ट। लहसुन अदरक थोड़ा ज़्यादा जाता है इसमें, आप आपको अगर ज़्यादा पसंद ना हो तो आप थोड़ा सा क्वांटिटी कम भी कर सकते हो। लहसुन अदरक डालने के बाद में फिर से अच्छी तरह से हमने इसे मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद में इसे पका लेना है ताकि इसका सारा कच्चापन निकल जाए।
अब देखिए, पकते हुए इसे पाँच मिनट हो चुके थे और ये तो भगोने के तले को चिपकने लगा था। तो हमें समझ जाना है कि ये अच्छी तरह से जो है तो भून चुका है सारे मसाले, इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आने लगी थी। हमें खुशबू से ही समझ में आता है कि मसाला भुना है या नहीं भुना करके। अब इसमें हम चार से पाँच मीडियम साइज़ के टोमेटो को हमने अच्छी तरह से कट कर लिया है। अब चार से पाँच हरी मिर्च है, इसे बीच में से कट करना है। टोमेटो लगभग इसमें हमने हाफ़ के जी यूज़ किए है। जितना हमने mutton यूज़ किया है उतना ही हमने टोमेटो इसमें यूज़ किए हैं। टोमेटो से एक खट्टा फ्लेवर आता है, जो इसकी ग्रेवी है वो भी बहुत थिक और अच्छी बनती है। अब टोमेटो मिक्स करने के बाद में जो है तो इसे पकने के लिए हम 10 से 12 मिनट ऐसे ही रख देंगे। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। नमक डालने के बाद में फिर से इसे मिक्स करेंगे। जब तक कि टोमेटो गले ना, जब तक कि जो है तो हमें इसे पका लेना है अच्छी तरह से। अब ये जब तक पकता है तो मैं आपको मैजिक मसाला बताऊंगी। मैं अपने हर वीडियो में बताती हूँ मैजिक मसाला डालना, तो कई लोग मुझे पूछते हैं दीदी हमें आ, मैजिक मसाले की रेसिपी दीजिए, तो मैं इसी रेसिपी में आपको मैजिक मसाले की रेसिपी दूंगी। जिसके लिए हमने जो है तो देखिए लौंग इतनी मोच कर तो नहीं बताऊंगी, टू टेबल स्पून लौंग ली है, टू टेबल स्पून काली मिर्च ली है, टू टेबल स्पून जो है तो शाहजीरा लिए, पाँच से छः करन फूल लिए, पाँच से छः बड़ी इलायची लिए, थ्री टेबल स्पून भरकर जो है तो बारीक यानी हरी इलायची लेंगे और इस तरह की छोटी कटोरी भरकर जो है तो हमने ज़ीरा लिया है। अब ये जो दालचीनी है ना, ये दालचीनी ओरिजिनल पुलाव में, बिरयानी मसालों में यूज़ की जाती है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो अगर आपके पास में ये वाली दालचीनी हो तो आप इस्तेमाल करें, वरना नॉर्मल भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये वाली दालचीनी लिए हमने इतनी लगभग पचास ग्राम जितनी, और मैंने बाकी आपको सारी चीज़ें टेबल स्पून से बता दी हैं। अब सारे मसाले को थोड़ा थोड़ा करके मिक्सी के जार में डालेंगे और इस तरह से जो है तो पीस लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा मैजिक मसाला रेडी है। हर सब्ज़ी हो, बिरयानी हो, तहारी हो, कोई सब्ज़ी हो, दाल हो, आ, mutton हो, चिकन हो, किसमें भी आप ये मैजिक मसाला गरम मसाले के अलावा यूज़ कर सकते हो। अब इसे एक एयर टाइट कंटेनर में हम भर कर रख देंगे। तो देखिए यहाँ पर टोमेटो भी अच्छी तरह से बढ़िया तरीके से मेल्ट हो चुके हैं। देखिए बिल्कुल भी टोमेटो की कंसिस्टेंसी एकदम जो है तो कम हो चुकी है, यानी ये मेल्ट हो चुके हैं। अब इस टाइम पर हम क्या करेंगे, जो हमने mutton को बॉईल करके रखा था ना, वो डाल देंगे इसमें। देखिए इस तरह से यखनी के साथ में हमें डालना है, ऐसा नहीं कि यखनी को अलग रखना है mutton को अलग रखना है, यखनी के साथ में हमें डाल देना है। ये खड़े मसाले का जो आ, स्वाद है ना, बहुत ज़बरदस्त आता है इस सीने के mutton में। इसमें डालेंगे वन से टू टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून से वन टीस्पून हल्दी पाउडर।
ये डालने के बाद में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसमें जो ये सीने का mutton होता है, इसमें फ़ैट बहुत होता है तो जो खुद का mutton का फ़ैट होता है, उसमें जो हम mutton बनाते हैं ना, उसकी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो इसे ढककर हम रख देंगे दस से पंद्रह मिनट स्लो फ्लेम पर पकने के लिए। तो देखिए इसमें कितना ज़्यादा जो है तो ऑयल आ चुका था, यानी रोगन आ चुका था। इसी से ये ख़ास mutton बनकर रेडी होता है। ये सारा mutton खड़े मसालों में रहता है, खड़े जितनी भी हमारी इसमें इंग्रेडिएंट्स रहते हैं तो खड़े ही रहते हैं मतलब कि सब्जियां भी खड़ी रहती है, मसाले भी खड़े रहते हैं। इसमें धनिया और पुदीना डालेंगे, वो भी थोड़ा मोटा मोटा चॉप करके डालेंगे। ढाबे पे नहीं खाते कि हम इस तरह का खड़े मटा, मसालों का mutton तो उससे भी कहीं ज़्यादा ये mutton बनकर अच्छा रेडी होता। तो एक बार इस तरह से mutton को ज़रूर बनाकर देखेंगे। अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे क्योंकि mutton बन चुका है। तो आप देखिए राइस के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ में, नान के साथ में, पाव के साथ में आप इन mutton को आसानी से एंजॉय कर सकते हो। एक बार ज़रूर बना कर देखिएगा और मुझे कहिएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि आपको ये mutton की रेसिपी कैसी लगी। अब एक सर्विंग डिश लेंगे, इसमें सर्व करेंगे। देखते ही आ गया ना मुंह में पानी, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बनता है। फिर से कहूँगी सीने के mutton का एक बार आप ज़रूर इस तरह से mutton बनाइए। I hope guys आपको ये सुपर डिलीशियस mutton की रेसिपी पसंद है। रेसिपी पसंद है प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।